हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो Kajal Pregnancy Point। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। प्रेगनेंसी के दौरान एकदम से पेट में कड़क होना, पेट का कड़क होना और एकदम से आपका पेट जो है वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है। तो क्या आप इससे पता लगा सकते हैं कि गर्भ में पलने वाली आपकी संतान जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी? फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान जो ये पेट का कड़क होना है वो आपके ट्राइमेस्टर मतलब प्रेगनेंसी को हमारे डॉक्टर ने तीन तिमाही में जो है वो बांटा हुआ है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर। अगर आपका पेट मतलब कि आपका पेट कड़क हो रहा है, अगर फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हो रहा है, मतलब कि एक से लेकर तीन महीने को फर्स्ट ट्राइमेस्टर में रखा गया है, अगर उस टाइम पे अगर आपके पेट कड़क हो रहा है तो ये किस बात का संकेत देता है? और वहीं अगर आपका पेट आपकी प्रेगनेंसी के लास्ट ट्राइमेस्टर में मतलब कि सातवें, आठवें, नौवें महीने में अगर आपका पेट कड़क हो रहा है तो ये किस बात की निशानी है और हम कैसे जान सकते हैं कि आपको होने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जिस किसी ने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको प्रेगनेंसी की हर एक इन्फॉर्मेशन देती रहती हूँ। तो चलिए फ्रेंड जान लेते हैं हम कैसे जानेंगे कि पेट का कड़क होना क्या संकेत देता है। पहले हम जान लेते हैं हमें कैसे पता लगेगा कि हमारे गर्भ में लड़का है या फिर एक लड़की है। तो फ्रेंड्स देखिए, जो हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग होते हैं ना, वो ये बोलते हैं कि अगर गर्भवती महिला का पेट अगर अगर बहुत ज़्यादा जो है ना, देखिए ये बात ना फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आपको ज़्यादा महसूस होगी और आपकी अगर फर्स्ट प्रेगनेंसी है तो आपको ये चीज़ जो है ना वो ज़्यादा फील होगी कि आपका पेट जो है वो एकदम से टाइट हो गया है, कड़क हो गया है, पेट में मरोड़ जैसा आपको लगेगा। तो ये हर एक गर्भवती महिला के साथ होता रहता है। बट मैं आपको कुछ ऐसे संकेत बताऊंगी जिसको आपको इग्नोर जो है वो नहीं करना है। तुरंत आपको जो है हॉस्पिटल में जाके एडमिट होना है और अपने डॉक्टर की और गायनी की सलाह लेनी है। तो अगर आपका पेट फ्रेंड्स टाइट हो रहा है ज़्यादा, देखिए नॉर्मल अगर हो रहा है ना, तो ये कहा जाता है कि आपकी आने वाली जो संतान है वो एक बेटा होगा।
अगर आपका टाइट पेट बार बार हो रहा है फ्रेंड्स, तो जब हमारे गर्भ में बेटी होती है फ्रेंड्स, तो बेटी जो है ना ज़्यादा हलचल करती है। तो कभी-कभी जो हमारी बच्ची होती है, जो हमारे गर्भ में बच्चा होता है ना, तो वो कभी-कभी क्या करता है कि अपने हाथ पैर ना इतनी टाइट से हमारे पेट में गड़ा देता है कि हमारे जान निकल जाती है। बहुत सारी गर्भवती महिला ऐसी होंगी जिनको सेकंड pregnancy में ये महसूस भी होता होगा फ्रेंड्स कि एकदम से पेट टाइट हो जाता है, ठीक है, आपकी एकदम से चीख निकल जाती है कि ये क्या हुआ है। कभी-कभी बच्चा पता है क्या करता है पेट के अंदर कि वो अपना हाथ या पैर कुछ ऐसी जगह अटका देता है ना, तो हमारे जो घबराहट होने लग जाती है, पेट एकदम से टाइट हो जा, हो जाता है। तो ये सब चीज़ें जो होती है ना फ्रेंड्स, ये हमेशा जो है ना लड़का करता है, क्योंकि लड़का जो है ना पेट में बहुत शरारत करता है। क्योंकि मेरी pregnancy के दौरान भी ना ये चीज़ मुझे फ़ील होता था जब मुझे Baby Boy कंसीव हुआ था। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, मतलब कि फ्रेंड्स देखिए, अगर आपका पेट टाइट हो रहा है और आपने पोजीशन अपनी चेंज की, आप टहलने गए और आप जो है फिर ठीक हो गए, तो आपको ये बताता है कि आपके गर्भ में होने वाली जो आपकी संतान है वो एक Baby Boy होगा। बट हम ये जान लेते हैं फ्रेंड्स कि अगर pregnancy के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अगर आपका पेट टाइट हो रहा है, आपके पेट में मरोड़ आ रही है या फिर ऐंठन आपके पेट में हो रही है फ्रेंड्स, तो ये एक आपको गर्भपात का संकेत देता है। तो इस टाइम पे अगर आपका एक से लेके तीसरा महीना चल रहा है फ्रेंड्स और आपका पेट कड़क हो रहा है और मरोड़ आ रही है, ऐसा लग रहा है जैसे कि क्रैम्प्स आ रहे हैं ना, जैसे कि हमारा जब पीरियड स्टार्ट होता है तब हमारे पेड़ों में, मतलब पेड़ू किसको बोलते हैं फ्रेंड्स, कि नाभि का जो नीचे का एरिया होता है, अगर उस एरिया में आपको दर्द महसूस हो रहा है तो मैं आपको बोलूँगी कि तुरंत आपको जो है ना हॉस्पिटल जाना चाहिए, क्योंकि ये मिसकैरेज का संकेत आपको बता रहा है, ठीक है। अगर यही दर्द की आपको मरोड़ हो रही है, ऐंठन हो रही है और ये आपके pregnancy के लास्ट तिमाही में, मतलब कि सातवें आठवें नौवें महीने में हो रहा है, तो ये आपको लेबर पेन का संकेत देता है फ्रेंड्स कि आपकी डिलीवरी जो है वो हाल फिलहाल में जो है वो होने वाली है। गर्भावस्था के दौरान फ्रेंड्स जैसे जैसे आपका गर्भाशय बढ़ता है, आपके पेट में जो है ना वो कसाव, यानी कि आपका पेट जो है ना वो टाइट होने लगता है। ऐसा होना वैसे फ्रेंड्स एक सामान्य बात है, लेकिन कई बार pregnancy के शुरुआती हफ्ते में अगर आपका पेट टाइट हो रहा है तो ये आपको गर्भपात का खतरा होना ही बताता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद ये है फ्रेंड्स कि अगर आपका पेट जो है ना, अगर आपको कैसे पता लगेगा कि आपको जो है वो मिसकैरेज होने वाला है, तो देखिए आपका पेट जो है ना वो टाइट होने लगेगा, पेट में जो है ना वो ऐंठन होने लगेगी, पीठ के निचले हिस्से में आपको दर्द और ऐंठन होगी, आपको जो है ना स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग जो है वो आपको दिख सकती है। योनि से तरल पदार्थ जो है वो निकल सकता है। तो आप समझ जाइए कि ये बिल्कुल आपको बता रहा है कि आपका जो है ना मिसकैरेज होने वाला है और आपको तुरंत जो है वो डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि सभी लोग ना, बहुत सारी महिलाएँ ऐसी होती है फ्रेंड्स जो ये सोचती है कि pregnancy के दौरान ना ये बात ना नॉर्मल होती होगी, बट ये बात नॉर्मल नहीं है। इसलिए मैं आपको बता रही हूँ ताकि बहुत सारी महिलाएं इन बातों से अनजान होती है तो उन चीज़ों को वो नहीं समझ पाती कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। अगर आपको इनमें से कोई भी संकेत दिखे फ्रेंड्स तो आप ज़रूर अपने डॉक्टर के पास विजिट करिएगा, ठीक है। इसके बाद ये है फ्रेंड्स कि कई बार फ्रेंड्स हमारा पेट इसलिए भी टाइट हो जाता है, कभी-कभी हमें ना गैस बन जाती है, को कभी-कभी हम ना कुछ ऐसी चीज़ें खा लेते हैं, जैसे कोई सब्जी ऐसी होती है जो हमें गैस बनाती है, तो कभी-कभी गैस बनने के चक्कर में भी जो है ना हमारे पेट में दर्द होने लगता है, पेट में ऐंठन सी हो जाती है, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए मैं आपको ये बोलूँगी कि पर्याप्त मात्रा में ना आप पानी का इंटेक बहुत अच्छे से कीजिए, ठीक है। और आप खाना खाने के तुरंत बाद जो है ना आपको लेटना नहीं है, आपको टहलना ज़रूर है। अगर आप टहलेंगे ना तो आपका इससे खाना भी अच्छे से डाइजेस्ट होगा, आपके सीने में भी जलन नहीं होगी और आपका बच्चे का विकास भी जो है वो बहुत अच्छा रहेगा। pregnancy को आप ना एंजॉय कर पाएंगी, तो इसलिए आपको pregnancy के दौरान टह-, टहलना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपके यहाँ पे आस पड़ोस में दो महिला प्रेग्नेंट हैं तो आप ये सोचते होंगे कि उनको क्या symptoms हो रहे होंगे, हमें क्या symptoms हो रहे हैं, बेबी गर्ल होगी या Baby Boy होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैं अपने Baby Boy के ही जो है ना symptoms आपके साथ शेयर करती हूँ, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको पता लग सके कि बेटे होने पे कौन-कौन से symptoms जो है वो आपको महसूस होंगे। तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखना, सुरक्षित रहना, सेफ रहना, एंजॉय करना अपना pregnancy को। फ्रेंड्स अगर इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई भी सवाल चल रहा हो तो बिना झिझके आप मुझसे बात कर सकते हैं कमेंट में आके। मैं आपके कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगी। जैसे कि आपको सभी को पता है फ्रेंड्स, अभी जो है ना शादी और फंक्शन बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, थोड़ी सी बिज़ी भी हूँ और एक्टिव भी नहीं हूँ और रोज़ मेरे जो है ना वीडियोस भी आप नहीं देख पा रहे होंगे। एक दो दिन छोड़ के, तीन चार दिन छोड़ के जो है ना मेरी वीडियो आ रही है। इसका पीछे का रीज़न ये है कि अभी मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ और मैं आपको नॉर्मल डिलीवरी के लिए और सी सेक्शन की स्टोरी भी जो है ना मेरी, मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। अगर बहुत सारी महिला ऐसी होती है ना जो सी सेक्शन से डर जाती हैं कि हमें सी सेक्शन जो है ना वो नहीं करवाना है, हमारा बच्चा जो है वो कैसे होगा, हमें रीढ़ की हड्डी में कैसा इंजेक्शन लगेगा, हमको बहुत ज़्यादा पेन होगा, सी सेक्शन बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है। तो वो आप जो है ना मेरा एक्सपीरियंस सुनने के लिए ना, आप अगर आपको सुनना है कि मेरा सी सेक्शन कैसे हुआ था, किस कंडीशन में आपको डॉक्टर बोल सकते हैं कि आपका ऑपरेशन हो सकता है, तो आप मुझे कमेंट करिएगा, तो मैं आपको स्टोरी जो है वो अपनी ज़रूर शेयर करूँगी। फ्रेंड्स कभी-कभी देखिए क्या होता है ना, मेरे साथ मैं फेस वाली वीडियो बना देती हूँ और कभी मैं ऐसी वीडियो बना देती हूँ, तो आप कंफ्यूज मत हुआ करो कि ये मेरी वीडियो है या फिर किसी और की वीडियो है, ठीक है। क्योंकि जब मेरी तबीयत ठीक होती है फ्रेंड्स तो मैं आपको फेस वाली वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ, और जब मुझे लगता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बहुत ज़्यादा लेज़ीपन कभी-कभी मुझे लगता है, तो मैं ऐसी वीडियो बना देती हूँ। क्योंकि अभी हाल फ़िलहाल में ना मेरी तबीयत भी ख़राब चल रही है, ठीक नहीं चल रही है। तो आप अपनी प्रेगनेंसी का पूरा पूरा ध्यान रखिए, मैं भी मैं भी अपना ध्यान रखूँगी। और ठंड हो रही है, ठंड के लिए अपनी खांसी जुकाम का ध्यान रखना ताकि सबसे।